नमस्कार बच्चों तो आपका टर्म वन का कोर्स तो कंप्लीट हो चुका है। तो हम लोग अब जो मेन पॉइंट है आ, किस प्रकार से हमें एग्ज़ाम में परीक्षा में लिखना है तो उससे संबंधित मैं कुछ पॉइंट बताऊंगी। तो सबसे पहले कल मैंने आप लोगों को लेखन से संबंधित बताई थी कि लेखन में टर्म वन में जो राइटिंग पोर्शन है उसमें क्या क्या पूछे जाएँगे। तो कल आप लोगों ने देखा कि जो खंड घ होता है उसमें मैंने आप लोग को अनुच्छेद लेखन, कहानी लेखन, संवाद लेखन और चित्र वर्णन के बारे में बताई कि वो ट्वेंटी मार्क्स के बीस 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 मार्क्स के पूछे जाते हैं। तो आप लोगों ने कल देखा। आज अब खंड क जो अनसीन पैसेज होते हैं, जो दस मार्क्स का, टेन पूर्णांक का और टेन मार्क्स का पूछा जाता है, दस पूर्णांक होते हैं उसके, तो ये भी हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि ये अनसीन होते हैं, हमारे पाठ्य पुस्तक से नहीं लिया जाता है, कहीं अलग से होता है। तो उसे रीड करके और उसका उत्तर सही लिखना बहुत ही ज़रूरी है। तो खंड क में जो दस मार्क्स के पूछे जाते हैं, जिसमें पाँच होते हैं गद्यांश और पाँच मार्क्स के होते हैं पद्यांश। तो सबसे पहले जानते हैं गद्यांश के बारे में। तो देखिए गद्यांश यहाँ पे एक दिया गया है। तो गद्यांश थोड़ा सा इजी होता है क्योंकि इसमें जो लाइन टू लाइन दिया हुआ है तो हम उसमें से प्रश्न पढ़ के और उत्तर लिख सकते हैं। लेकिन काव्यांश में हमें उसको पढ़ के उसके अनुसार सोचना पड़ता है, उसमें से वर्ड्स सोच के उसको डिटेल में लिखना पड़ता है। तो सबसे पहले गद्यांश के बारे में आपको बताती हूँ। तो आपको एग्ज़ाम में, परीक्षा में क्या करना है, सबसे पहले उसको अच्छी तरीके से रीड करना है। तो चलिए यहाँ भी एक बार रीड कर लेते हैं। एशिया में अरब सागर के तट पर स्थित ओमान एक छोटा लेकिन खूबसूरत देश है। इसके उत्तर पश्चिम में संयुक्त अरब अमीरात, दक्षिण पश्चिम में यमन तथा पश्चिम में सऊदी अरब स्थित है। ओमान की राजधानी मस्कट बहुत ही खूबसूरत शहर है। यहाँ की मुद्रा रियाल तथा भाषा अरबी है। ओमान में भारतीयों की संख्या भी बहुत अधिक है, जिनमें से अधिकतर दक्षिण भारतीय है।
यही कारण है कि वहाँ हिंदी के अलावा भारत की क्षेत्रीय भाषाएँ तमिल, मलयालम भी बोली जाती हैं। यहाँ रहने वाले भारतीयों ने अपनी भाषा, संस्कृति तथा परंपराओं को बचाए रखते हुए यहाँ की परिस्थितियों को भी अपना लिया है। तो ये आपका गद्यांश है, अनसीन पैसेज है। तो इस प्रकार से आपको टर्म वन की एग्जाम में जो खंड क है वो इसी प्रकार से पूछे जाएँगे, कोई और पैसेज होंगे, लेकिन हमें किस प्रकार से पढ़ना है, लिखना है वो मैं आपको बता रही हूँ। तो आपने पहले पैसेज पढ़ लिया, अब प्रश्न देखेंगे कि प्रश्न क्या है। ओमान किस सागर के तट पर स्थित है? तो इसमें क्या है कि यहाँ पे आपको एमसीक्यू दिया गया है कि चार ऑप्शन है, उसमें से टिक लगाना है, लेकिन ये थर्ड फोर्थ तक ही पूछा जाता है, फिफ्थ के बाद आपको ऐसा ऑप्शन नहीं दिया जाएगा, आपको इसका आंसर इसमें से ढूंढना है। तो ओमान किस सागर के तट पर स्थित है? तो देखिए यहाँ पर इसका अरब सागर के तट पर स्थित ओमान है, तो छोटा सा लेकिन खूबसूरत है। तो कौन सा सागर है? तो यहाँ है अरब सागर। तो आपको लिखना ओमान किस सागर के तट पर, तो ओमान अरब सागर के तट पर स्थित है। तो इस प्रकार से आपको इसका उत्तर देना है। फिर है ओमान की भाषा क्या है, तो यहाँ पर इसका भी उत्तर ढूंढिए और फिर यहाँ पर लिखना है। ओमान की मुद्रा कौन सी है, फिर ओमान के भारतीयों में किनकी संख्या अधिक है, यहाँ हिंदी के अतिरिक्त और कौन सी भारतीय भाषाएँ बोली जाती है। तो जब आप इस पैसेज को अच्छे तरीके से रीड करेंगे तो इस सभी का आंसर इसी में दिया गया है। ओके, तो ये हुआ आपका गद्यांश। अब चलते हैं पद्यांश की तरफ, कविता की तरफ, कि कविता में हमें किस प्रकार का प्रश्न होता है और हमें कैसे लिखना है। तो ये आपका जो गद्यांश मैंने बताई वो पाँच मार्क्स के होंगे और पाँच मार्क्स का आपका काव्यांश भी होगा, पद्यांश भी होगा, जो कविता की तरह होगा और उसमें से आपको प्रश्न के उत्तर देना है। दिए गए काव्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखो। ये कैसी दिल्ली है भाई, बात हमें समझना आई, देश की ये राजधानी है, फिर भी प्रदूषण की मारी है, चारों ओर शोर है इतना, मोटर के इंजन जितना, धूल धुएँ के गुबार है उठते, पोपो करते हॉर्न बजते, आओ मिलकर अलख जगाए, दिल्ली को प्रदूषण मुक्त बनाए।
तो ये आपने देखा कि ये आपका है काव्यांश है। अब इसमें इसको आपको अच्छे तरीके से रीड करना है और फिर इसका प्रश्न पढ़ना है। तो प्रश्न है, कवि ने दिल्ली को किसकी मारी बताया गया है? कवि ने दिल्ली को किसकी मारी बताया गया है? तो अब आप देखो, ये जो काव्यांश है तो इसमें हमें सेम टू सेम आंसर नहीं दिखेगा। हमें इसे क्या होगा, ध्यान से पढ़ना पड़ेगा कि ये है कैसी दिल्ली भाई, बात हमें समझना आई, देश की ये राजधानी है फिर भी प्रदूषण की मारी है। तो कवि ने दिल्ली को किसकी मारी बताया गया है? तो क्या होगा, कवि ने दिल्ली को प्रदूषण की मारी बताया गया है। तो देखा आपने, ये तो है कविता की तरह, लेकिन हमें मेन पॉइंट इसका ढूंढ के और हमें क्या करना है, इसको फिर लिखना है। तो देखिए यहाँ से हम प्रदूषण ढूंढेंगे कि यहाँ प्रदूषण की मारी है, लेकिन हमें लिखना है किस प्रकार से, जैसे क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन के अनुसार से हमें उसका उत्तर लिखना है। जैसे देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, कवि ने दिल्ली को प्रदूषण की मारी बताया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली कहाँ की राजधानी है? अब यहाँ दिल्ली कहाँ की राजधानी है, तो यहाँ पे ये तो नहीं बताया गया है दिल्ली कहाँ की राजधानी, लेकिन जब आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। ये कैसी दिल्ली है भाई, बात हमें समझना आई, देश की ये राजधानी है। देश की, तो ये किस देश की बात की जा रही है? भारत देश की। तो यहाँ पर लिखेंगे फिर कि दिल्ली कहाँ की राजधानी है, तो दिल्ली भारत की राजधानी है, दिल्ली भारत की राजधानी है। नेक्स्ट है, हमें क्या अलख जगाना है? हमें क्या अलख जगाना है? तो आप फिर से इस पैसेज को रीड कीजिए कि हमें क्या अलख जगाना है। यहाँ पर देखिएगा, इसको समझ में आपको समझ सही तरीके से समझेंगे तो आएगा। धुएं के गुबार है उठते, पोपो करते हॉर्न बजते, आओ मिलकर अलख जगाए, दिल्ली को प्रदूषण मुक्त बनाए। तो हमें दिल्ली को प्रदूषण मुक्त का अलख जगाना, अलख जगाना मतलब होता है उसको तैयार करना है। तो हमें दिल्ली को प्रदूषण मुक्त करने का अलख जगाना है। नेक्स्ट है, काव्यांश में से कोई एक जातिवाचक व एक व्यक्तिवाचक संज्ञा छांटकर लिखो। जातिवाचक और व्यक्तिवाचक संज्ञा, तो आपको जातिवाचक और व्यक्तिवाचक आप लोग पढ़ चुके हैं कि संज्ञा के जो प्रकार होते हैं उसमें एक जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, भाववाचक, समूहवाचक और द्रव्यवाचक होता है। तो जातिवाचक क्या होता है? जातिवाचक होता है जो संपूर्ण जाति का बोध हो।
और व्यक्तिवाचक होता है जो किसी खास चीज़ के लिए प्रयोग किया जाता है। जैसे इसमें सबसे पहले है आपको एक जातिवाचक। तो जातिवाचक में देख लेते हैं कि जातिवाचक इसमें से देश है। देश अगर दिया है तो जाति है, अगर वह सिर्फ भारत होता तो फिर क्या हो जाता है, व्यक्ति हो जाता। या तो राजधानी, तो राजधानी है तो जाति में आ जाता है, लेकिन अगर वही दिल्ली है तो फिर वो व्यक्ति में आ जाएगा। तो चलिए हम पहले लिख देते हैं जातिवाचक और व्यक्ति। तो जातिवाचक में लिख देते हैं राजधानी और व्यक्तिवाचक हो जाएगा दिल्ली। ओके, फिर नेक्स्ट है काव्यांश का उस उचित शीर्षक दीजिए। जो ये आपने कविता पढ़ा उसका उचित शीर्षक, सही शीर्षक अगर आपको देना हो तो आप क्या देंगे। तो यहाँ पे दिया हुआ है प्रदूषित दिल्ली, या प्रदू दूसरा भी आप नाम दे सकते हो। अगर आपको लगता है कि नहीं इसका नाम कुछ और है तो आप इसका नाम चेंज भी कर सकते हो। तो यहाँ पर तो इसका उत्तर दिया हुआ है, तो आपको इजी लगा कि हाँ यहाँ क्वेश्चन है और उत्तर है, लेकिन आपको अगर अपने आप इसका उत्तर लिखना हो तो थोड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जो सेम टू सेम नहीं है, हमें इसमें से ढूंढ के और इसको मिला के लिखना है। तो इस प्रकार से काव्यांश थोड़ा सा मुश्किल होता है, बट अगर आप ट्राई करते रहेंगे, बार-बार पढ़ेंगे उसको अच्छे से, तो आप ज़रूर कर सकते हैं। तो आपको ये जो है काव्यांश और गद्यांश जो है दो जो टेन मार्क्स के पूछे जाते हैं, आपको हर एग्जाम में पूछा जाएगा, हर परीक्षा में, या पी ए वन हो या टर्म वन हो, फिफ्थ हो, सिक्स हो, सेवेंथ हो, एट हो, जैसे जैसे आपकी क्लास बढ़ती जाएगी थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होते जाएंगे, लेंदी होते जाएंगे, बट पूछे जाएंगे हमेशा अनसीन पैसेज। तो आप लोग ज़रूर कहीं भी देखें अनसीन पैसेज को या कोई भी कविता कहानी को, तो उसे रीड करके उसको समझने का कोशिश करें। ओके, बाय, कल मिलते हैं।